अस्सलाम Welcome to my YouTube channel. कल के लेक्चर में हमने ग्लैंड्स की बात की थी, मैमेलियन स्किन की बात की थी। आज हम बात करेंगे हेयर की, ठीक है। उसके साथ साथ जो बाकी स्ट्रक्चर्स हैं मैमल्स में उनकी, और साथ में vertebral column की बात करेंगे हम। हेयर जो है ना वो केराटिन से बने होते हैं, ठीक है। केराटिनाइज्ड का वर्ड यहाँ पे यूज़ किया गया है, यानी केराटिन से बने हुए हैं। केराटिन बेसिकली एक प्रोटीन है जो इनसॉल्युबल है वाटर के लिए। आपको पता है ना, हेयर वाटर प्रूफ होते हैं। अब हेयर जो हैं ये डेरिवेटिव्स किसके हैं? एपिडर्मिस के। और ये प्रेजेंट किस में होते हैं? हेयर फोलिकल में। अब हेयर फोलिकल क्या है? एपिडर्मिस जो है ना वो इन्वेजिनेट हुई हुई है, यानी अंदर की तरफ मूव की हुई है, जिसमें हेयर जो है वो प्रेजेंट है। हेयर का जो हिस्सा हमें नज़र आ रहा होता है ना, उसे हम हेयर शाफ्ट बोलते हैं, ठीक है। और हेयर बेस जो है वो अंदर वाली साइड पे हेयर का पोर्शन होता है। उसके बाद एक और टर्म है पिलेक। पिलेक बेसिकली क्या है? Hair coat on overall the body, ठीक है। जैसे आपने अक्सर मैमल्स देखे होंगे, फॉक्स वगैरह हैं, उनके सारे जिस्म पे बाल होते हैं। इसके अलावा बा, बाकी मैमल्स भी आप रिकॉल करें, कौन से ऐसे मैमल्स हैं जिनकी फुल बॉडी पे बाल होते हैं। वैसे तो ये हमने कल देखा था ना कि मैमल्स के जिस्म पे बाल होना एक ऐसा करेक्टर है जो मैमल्स को यूनिकनेस देता है। उसके अलावा हमने देखना है कि हेयर कितनी तरह के होते हैं। दो तरह के हैं, लॉन्ग गॉड हेयर्स जो प्रोटेक्ट करते हैं small short insulating under hairs, ठीक है। उसके अलावा ना हेयर जो हैं ये गिरते भी हैं, इनकी मोल्टिंग होती है। ये कॉमन भी हो सकती है, कुछ कुछ कह लें एनिमल्स में, कुछ मैमल्स में ये कॉमन होती है, जबकि कुछ में ये अनयूजुअल है। मैमल्स जो है ना, ये जो थिक कोट है इंसुलेटिंग अंडर हेयर्स का, उसको शेड कर देते हैं। और समटाइम ऐसा होता है कि एक कलर के हेयर जो हैं उनको शेड करते हैं और जब न्यू हेयर ग्रो करते हैं तो उनका कलर डिफरेंट होता है। यहाँ पे हमारे पास एक एग्जांपल है आर्कटिक फॉक्स की। जब वो ऑटम में मोल्टिंग करती है ना, तो उसके बाद जो हेयर आते हैं वो वाइट या क्रीमी कलर के होते हैं। और जब वो स्प्रिंग में मोल्टिंग करती है उसके बाद जो हेयर आते हैं ना वो ग्रे और येलो कलर के होते हैं। अब बेसिकली यहाँ पे मोल्ट से ये मुराद है कि हेयर की शेडिंग। अब हेयर जो हैं वो सेंस ऑफ टच में किस तरह इन्वॉल्व हैं।
हेयर बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब देखें, कोई भी स्टिमुलाई आता है, मैकेनिकल स्टिमुलाई, ठीक है, तो हेयर जो है वो डिस्प्लेस हो जाते हैं अपनी जगह से। डिस्प्लेसमेंट जो है वो एक्टिव कर देती है रिसेप्टर्स को, जो हेयर फॉलिकल्स में या हेयर बेस के साथ प्रेजेंट होते हैं रिसेप्टर्स। और रिसेप्टर्स क्या करेंगे, वो सेंस कर लेंगे डिस्प्लेसमेंट के रीज़न को। इसके अलावा यहाँ पे एक और टर्म है विब्रेसी। विब्रेसी क्या होते हैं? समटाइम ऐसा होता है कि जो लॉन्ग गॉड हेयर्स है ना, वैसे तो वो थिक होते हैं लेकिन वो और ज़्यादा थिक हो जाते हैं एज़ कंपेयर टू नॉर्मल, तो उसको हम कहते हैं विब्रेसी। होते ये कहाँ पे हैं? Around the legs, nose, mouth and eyes. अच्छा, अब हेयर शाफ्ट का हमने पहले पढ़ा, कौन सा पोर्शन था? हेयर शाफ्ट बेसिकली वो पोर्शन होता है जो हेयर का हमें बाहर की तरफ नज़र आ रहा होता है। अब उसमें स्पेसेस प्रेजेंट होती हैं, हेयर साथ साथ जुड़े तो नहीं होते ना, उनके दरमियान में स्पेसेस होती हैं। अब समटाइम ऐसा होता है कि वहाँ पे एयर ट्रैप हो जाती है हेयर और स्किन के दरमियान में, और वो जो ट्रैप्ड एयर है ना वो इंसुलेशन प्रोवाइड करती है। अब होता क्या है कि हेयर की जो बेस होती है ना, वहाँ पे एक स्पेसिफिक टाइप के स्मूथ मसल्स अटैच होते हैं, उनको हम कहते हैं इरेक्टर पिलाई मसल्स। अब जैसे ही एयर ट्रैप होती है ना हेयर और स्किन के दरमियान में, मसल्स जो हैं इरेक्टर पिलाई मसल्स ये कॉन्ट्रैक्ट कर जाते हैं और हेयर जो है वो सीधे खड़े हो जाते हैं, स्टैंड अपराइट। <coughs> ठीक है, अब ये जो अपराइट खड़े हो जाते हैं ना, इसको हम, इस कंडीशन को हम कहते हैं गूज बम्प। ठीक है, और ये इंसुलेशन जो है उसको बढ़ाती है। कैसे बढ़ाती है? क्योंकि जगह ज़्यादा बन जाती है ना हेयर के अपराइट होने से, और ज़्यादा एयर जो है वो ट्रैप हो जाती है। उसके बाद हम बात करेंगे हेयर कलर की। हेयर कलर बेसिकली डिपेंड करता है मेलानिन पिगमेंट पे। कौन से पिगमेंट पे? मेलानिन पे। जितनी ज़्यादा मेलानिन की क्वांटिटी होगी ना, उतने डार्क कलर के हेयर होंगे। और हेयर कलर जो है ये इन्वॉल्व होता है डिफेंस में। यहाँ पे एक टर्म है एपोस्मेटिक क्लोरेशन। अब बेसिकली ये होती क्या है? एपोस्मेटिक क्लोरेशन में ना ऐसे कलर्स आ जाते हैं जो कह लें कि पोटेंशियली ना टॉक्सिक समझे जाते हैं। जैसे येलो कलर है तो प्रेडेटर जो है वो अटैक करने से पहले सोचेगा, ठीक है। तो इसी तरह एपोस्मेटिक क्लोरेशन में इन्वॉल्व होते हैं हेयर। प्लेग जो है ना ये रिड्यूस होती है। किन में रिड्यूस होती है? जो हॉट एरियाज़ में मैमल रहते हैं। बेसिकली प्लेग का काम क्या था? इंसुलेशन प्रोवाइड करना। तो हॉट एरिया में इंसुलेशन की ज़रूरत होती है? नहीं, कोल्ड एरियाज़ में ज़्यादा ज़रूरत होती है। और इसके अलावा प्लेग जो है वो रिड्यूस होती है एक्वेटिक वेल्स में। वेल्स में क्यों रिड्यूस होती है?
क्योंकि उनमें स्पेसिफिक टाइप की फैट की लेयर प्रेजेंट होती है जिसे हम ब्लबर कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे क्लास की। क्लास जो है वो बेसिकली नेल्स या हूफ्स मॉडिफाइड होके क्या बनाते हैं, क्लास। और क्लास में भी केराटिन की अकामुलेशन होती है। और क्लास किस चीज़ को कवर कर रहे होते हैं, टर्मिनल फैलेंक्स ऑफ डिजिट्स, यानी टर्मिनल जो फिंगर्स की टर्मिनल साइड है ना, वहाँ पे क्लास प्रेजेंट होते हैं। और क्लास का फंक्शन बेसिकली क्या होता है, ऑफेंसिव और डिफेंसिव, यानी ये प्रोटेक्ट करते हैं या अटैक करने में भी हेल्प करते हैं। उसके अलावा कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जिनमें क्लास लोकोमोशन में इन्वॉल्व होते हैं। और जो टूथलेस व्हील्स हैं ना, व्हेल्स, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है, टूथलेस व्हेल्स हैं जो कि जिनमें ना ब्लीन प्लेट्स प्रेजेंट होती हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है vertebral column. अब जो मैमल्स हैं उनमें vertebral column के फाइव रीजन्स हैं। सबसे पहला रीजन जो है सर्विकल वर्टिब्रा, सर्विकल रीजन जिसको हम कहते हैं। अब इसमें ना बेसिकली सेवन सर्विकल वर्टिब्रा होते हैं। जो फर्स्ट टू हैं वो हैं एक्सिस एंड एटलस। उसके बाद जिराफ और वेल की बात करें तो उनमें भी सेवन सर्विकल वर्टिब्रा हैं। ट्री स्लॉट्स में सिक्स या नाइन होते हैं, मैंटिस में सिक्स होते हैं। ये बेसिकली एमसीक्यूज में क्वेश्चन आता है, स्पेशली कम्पिटिटिव एग्जाम्स में। उसके बाद ट्रंक रीजन में दो हैं, थोरेसिक रीजन आता है और लुम्बार रीजन आता है। अब इन दोनों की कोरिलेशन होती है और ये कोरिलेशन हेल्पफुल है ब्रीदिंग में। रिब्स की अगर हम बात करें तो वो लंग्स को प्रोटेक्ट करती हैं और हार्ट को। कुछ ऐसी रिब्स होती हैं जो थोरेसिक वर्टिब्रा के साथ अटैच होती हैं, जबकि कुछ रिब्स जो होती हैं वो सिर्फ रिब्स के साथ अटैच होती हैं या फिर सिर्फ थोरेसिक वर्टिब्रा के साथ। पहले हमने बात की कुछ रिब्स अटैच होती हैं थोरेसिक वर्टिब्रा एंड स्टर्नम के साथ, जबकि कुछ रिब्स होती हैं वो सिर्फ थोरेसिक वर्टिब्रा के साथ अटैच होती हैं और कुछ रिब्स होती हैं वो सिर्फ दूसरी रिब्स के साथ अटैच होती हैं। और ये जो आर्टिकुलेशन है थोरेसिक वर्टिब्रा के दरमियान में, ये फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती है। लुम्बार रीजन की अगर हम बात करें तो इसमें होते हैं इंटरलॉकिंग प्रोसेसेस। इंटरलॉकिंग प्रोसेसेस से क्या मुराद है, यानी जो बोन्स है ना वो जिस तरह हम दोनों हाथ एक दूसरे में फंसाते हैं ना फिंगर्स, उसी तरह बोन्स एक दूसरे में फंसी होती हैं, ठीक है, यानी वो मूव नहीं कर सकती, लिटिल फ्रीडम होती है, लेकिन ये सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। जॉइंट्स बेसिकली लिमिट कर देते हैं मूवमेंट ऑफ अपेंडेजेस को। इसके अलावा जो पेल्विक गिर्डल की बोन्स हैं वो फ्यूज़ होती हैं एडल्ट में, जबकि प्रेग्नेंट फीमेल की अगर हम बात करें तो उसमें प्यूबिक सिम्फाइसिस जो होता है वो बेसिकली लूज़ होना शुरू हो जाता है ताकि वो जो डिलीवरी है उसमें हेल्पफुल हो सके। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। इसके बाद इंशाल्लाह हम एक्सक्रीशन, ऑस्मोरेगुलेशन, नर्वस सिस्टम और रिप्रोडक्शन और डेवलपमेंट देखेंगे, as well as circulatory system.
So stay connected and thank you.